हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एस्पिरेंट्स में। एंड देखिए, हम करंट अफेयर देखने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि बिहार के एग्जाम्स के लिए। एंड बिहार के एग्जाम होने वाले हैं तीस तारीख को ही, और उसके अलावा ये आपके और भी काम आएगा, जो आने वाले एग्जाम्स होंगे उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। सो अभी हम चलिए डिस्कस करते हैं बिहार के बारे में थोड़ा सा, एंड बिहार के करंट अफेयर क्या हैं उनको देखते हैं। तो पहला है इसमें, बिहार में जुलाई माह में कितने नए औद्योगिक प्रस्तावों को मंजूरी दी गई है जिसके तहत बारह हज़ार करोड़ से अधिक का निवेश किया जाना है। तो ये टोटल प्रोजेक्ट जो है वो करीब 99 है, सटीक 99 प्रोजेक्ट हैं। इनके बारे में अक्सर पूछा जाता है। तो बिहार में निवेश के लिए देखिए, बिहार राज्य निवेश संवर्धन बोर्ड का गठन किया गया है। इसी के माध्यम से निन्यानवे नए प्रस्तावों को मंजूरी दी जाएगी। और विकास आयुक्त जो हैं अमीर सुबहानी, देखिए नाम इंपॉर्टेंट नहीं है इनकी, इनकी अध्यक्षता में इन प्रस्तावों को मंजूरी प्रदान की गई है। और इन पर अट्ठासी करोड़ रुपए यहाँ पे लिखा गया है कि कुछ प्रोजेक्ट पे अट्ठासी करोड़ रुपए खर्च किए जाने हैं इथेनॉल के प्रोडक्शन के लिए। इसके अलावा टोटल जो इस पे खर्चा है वो करीब है बारह हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपया। तो ये रकम तो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा इथेनॉल से संबंधित चीज़ें यहाँ पे विकसित करने का भी प्रयास किया जा रहा है। आगे देख लेते हैं स्मार्ट सिटी परियोजना के बारे में। ओके, तो स्मार्ट सिटी परियोजना की गति धी, धीमी होने के कारण देश भर में जो सौ स्मार्ट सिटी की परिकल्पना की गई थी उसमें अगर पटना का स्थान देखें तो ये सर्वोच्च है बिहार में, और इसका रैंक जो है वो हो गया है बासठवां। तो अभी फ़िलहाल देखिए स्मार्ट सिटी तो जो कहा जा रहा था कि स्मार्ट सिटी बनाया जाएगा, सात या आठ साल हो गए मोदी गवर्नमेंट को आए, लेकिन जिस तेज़ी के साथ इसको शुरू किया गया था कोई खास विकास देखने को नहीं मिल रहा है। अब बिहार में अगर बात करें तो पटना का बासठवां स्थान है, बिहार शरीफ का सत्तरवां स्थान है, जबकि भागलपुर का इक्यानवेवां स्थान और मुजफ्फरपुर का निन्यानवेवां स्थान है। तो टॉप हंड्रेड में इनको अगर रैंकिंग के हिसाब से देखें तो ध्यान रखिएगा कि पटना इसमें नंबर वन पे आता है। और ये चार शहरों के बारे में भी ध्यान रखिएगा कि यही चार शहर हमारे स्मार्ट सिटी मिशन में बिहार के तरफ से हैं। अगला है बिहार का पहला फ्लोटिंग पावर ग्रिड किस जिले में बनाया जा रहा है, तो इसका है दरभंगा। दरभंगा जिले में ये बनाया जा रहा है पहला फ्लोटिंग टावर पावर ग्रिड। ठीक है, तो सोलर पावर प्लांट भी यहाँ पे स्थापित किया जाएगा। और इसके अलावा ध्यान रखिएगा कि यहाँ से दो मेगावाट उत्पादन क्षमता का सोलर पावर ग्रिड लगाया जा रहा है। और जिस तालाब में इसमें लगाया जाएगा उसमें मछली पालन का भी कार्य किया जाना है। अब ओके, तो ध्यान रखिएगा दरभंगा के बारे में ये चीज़ें। हाल ही में उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन द्वारा गारमेंट्स मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का उद्घाटन कहाँ किया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है असरगंज में। तो बिहार के असरगंज में इसका उद्घाटन किया गया है। और गारमेंट्स के निर्माण के लिए जो मतलब कि गतिविधियाँ हैं, यहाँ पे थोड़ी तेज हो जाएँगी इससे। अब महिलाओं को रोज़गार देने का भी एक मैटर होता है कि देखिए, जितने ही छोटे उद्योग होते हैं, उतने ही ज़्यादा चांस होते हैं कि महिलाओं को वहाँ पे रोज़गार मिल पाएगा। क्योंकि बड़े उद्योगों में, वो भी पिछड़े राज्यों में बड़े बड़े आप सोचिए कि सर्विस सेक्टर में जाएँ, दिल्ली, गुड़गांव जैसे शहर तो वहाँ पे हैं नहीं। तो ऐसे छोटे उद्योगों में महिलाओं के लिए अच्छा खासा काम मिल पाता है, इससे बहुत ही बेनिफिट होता है महिलाओं के लिए। अगला है बिहार का 100 परसेंट डिजिटल बैंकिंग वाला जिला कौन बन गया है? तो ये है आपका जहानाबाद। ध्यान रखिएगा, जहानाबाद है जहाँ पे 100 परसेंट डिजिटल बैंकिंग मतलब कि अब हो पाया है बिहार में। अब ज़िले में देखिए, ध्यान रखिएगा, जो सक्रिय खाता धारक हैं उनकी संख्या है करीब दस लाख तेरह हज़ार चार सौ अड़तीस और इनमें से सबके पास लगभग डिजिटल हो गया है, थोड़े से ही कम है, कुछ हज़ार मात्र, लेकिन निन्यानवे परसेंट के ऊपर माना जाता है अगर, तो वहाँ पे देखा जाता है तो कहा जाता है कि ये टोटल डिजिटल बैंकिंग से ऐड हो गए हैं। अब कुल सक्रिय खातों के बारे में यहाँ देखिए, अगर परसेंटेज निकाला जाए तो निन्यानवे दशमलव छः पाँच परसेंट के आसपास हैं। तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही ज़्यादा रहेंगे वैसे इस करंट अफेयर में। तो अट्ठारह पर अट्ठारह वर्ष के प्रतिशत प्रतिशत लोगों का टीकाकरण करने वाला बिहार का पहला प्रखंड, यानी कि जो कहते हैं कि एक जिला कई जिलों को जोड़ के प्रखंड बनता है, उन्हीं को बात बारे में बात किया जा रहा है। तो ये है बनकटवा प्रखंड, सॉरी ज़िले नहीं जोड़े जाते हैं, ये कुछ ब्लॉक होते हैं उनको जोड़ के बनाया जाता है। तो ये पूर्वी चंपारण में है। पूर्वी चंपारण का बनकटवा प्रखंड जो है बिहार का ऐसा प्रखंड हो गया है जहाँ पे 18 साल से ऊपर के जो भी बच्चे हैं उनके 18 साल से के बच्चे जो हैं, मतलब कि कम के, उनके लगभग 18 साल से ऊपर के, ध्यान रखिएगा, ये कोविड टीकाकरण के बारे में है। एंड 100 परसेंट यहाँ पे टोटल वैक्सीनेशन किया जा चुका है। और अभी देखिए 18 साल से जो कम के बच्चे हैं वहाँ पे थोड़ा सा वैक्सीनेशन का अभी बहुत ही पीछे चल रहे हैं हम लोग, लेकिन वैसे अगर देखें ओवरऑल तो करीब बहुत ज़्यादा पहुँच गया है वैक्सीनेशन। उत्तर बिहार का पहला और राज्य का दूसरा थैलेसीमिया डे केयर सेंटर कहाँ पे प्रारंभ किया जा रहा है? तो ये है आपका मुजफ्फरनगर में, मुजफ्फरपुर सॉरी मुजफ्फरनगर आपका कहाँ पे है? ये है यूपी में। ओके, थैलेसीमिया पीड़ित बच्चों को एकीकृत इलाज के लिए अगले माह तक मुजफ्फरपुर में ध्यान रखिएगा यह प्रारंभ किया जाना है। और बाकी इससे कोई ख़ास इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है। यहाँ पे बच्चों को हर साल करीब 12 से 14 यूनिट रक्त देना पड़ता है और थैलेसीमिया ध्यान होगा कि किस प्रकार की बीमारी है आपको। यहाँ जन्म से ही ये बीमारी आपको पकड़ सकती है और लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण से ही ये ठीक हो पाता है। ओके, सो अगला देखते हैं। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में 2020-21 के लिए जो रिलीज किया गया है उसमें बिहार का कौन सा स्थान है? तो ये है बाईसवां। ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। एनीमिया मुक्त भारत जो लक्ष्य रखा गया है उसमें 2020-21 का राष्ट्रीय रैंकिंग प्रदान किया गया, जिसमें मध्य प्रदेश को पहला स्थान रखा गया है। अभी एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि मध्य प्रदेश में ही कुपोषण के जो आ, आ, मरीज देखे जाते हैं, ठीक है, कुपोषण के जो मरीज होते हैं वो सबसे अधिक दिखते हैं और इसमें ये जो है वो हमेशा मध्य प्रदेश आगे ही रहता है। उड़ीसा भारतीय राज्यों में दूसरे स्थान पर, ध्यान रखिएगा। लेकिन अब देखिए यहाँ चावल और गेहूँ के उत्पादन काफ़ी अच्छा है और खाते पीते हैं ठीक ठाक लोग चावल बिहार में, जिसकी वजह से एनीमिया से थोड़ा सा ये बच जाते हैं। आयरन और फॉलिक एसिड की कमी की वजह से होता है एनीमिया। और अब उड़ीसा में देखिए थोड़ा सा यहाँ पे और मध्य प्रदेश में खाने पीने की चीज़ों पे भी थोड़ा सा डिपेंडेंसी की वजह से ये सब बीमारियाँ होती हैं। आगे हिमाचल प्रदेश के बारे में बताया जा रहा है कि हिमाचल में तीसरा रैंक है हिमाचल प्रदेश का और पहला, ध्यान रखिएगा, पहला और अंतिम सूचकांक अगर हम देखें तो पहले पे है अंडमान निकोबार और केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में, और दूसरे लास्ट में है लद्दाख। तो बिहार को बाईसवां स्थान मिलेगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छी खबर है बिहार के लिए। अब अगला है, बिहार में पहली बार गाय द्वारा टेस्ट ट्यूब बेबी को जन्म दिया गया है। तो ये कहाँ पे हुआ है? ये हुआ आपका बेगूसराय में, ठीक है। तो बेगूसराय में ही है आपका बरौनी फटला, जहाँ पे आपका याद होगा कि रिफाइनरी है, oil refinery. Okay, oil refinery कहाँ पे आपका? ये आपका बरौनी, जो कि बेगूसराय में पड़ता है आपका। तो बेगूसराय में ये किया गया टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म एंड इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जिसके माध्यम से ये किया जाता है, आपने पढ़ा होगा, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सब्जेक्ट है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात है कि बेगूसराय में इसको किया गया है। अब अगला है, हाल ही में पूर्व मध्य रेलवे की कमान पहली बार किसी महिला के हाथ में दिया गया है। उस महिला का नाम क्या है? तो ये है सुश्री अंजलि। सुश्री अंजलि गोयल जो है वो महाप्रबंधक बन गई हैं बनारस रेल लोकोमोटिव फैक्ट्री का। और अब ये जीएम का काम देखेंगी वहाँ पे, जनरल मैनेजर का जिसको कहा जाता है अक्सर। और ललित चंद्र त्रिवेदी ये सेवानिवृत्त हुए हैं, उन्हीं के स्थान पर इनको लाया गया। अगला है, बिहार के सभी अड़तीस जिलों में कुल कितने health care, health and wellness centre बनाने की घोषणा की गई है? तो वो है 1205। ध्यान रखिएगा, 1205 हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर स्थापित किए जाएंगे बिहार के अड़तीस जिलों में। ओके, और इसके माध्यम से आ, क्या किया जाएगा कि जो मेडिकल सुविधाएं हैं उनकी, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो थोड़ा सा सुधार लाने का प्रयास किया जाएगा। अगला, पिछले छः महीनों में निवेश के मामले में कौन सा राज्य भारत में सबसे आगे रहा है, तो वो है बिहार राज्य। बिहार में पिछले छः महीनों में चौंतीस हज़ार, ध्यान रखिएगा चौंतीस हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का निवेश हुआ है। प्रस्ताव आया, ध्यान रखिएगा प्रस्ताव आया है, और बिहार देश के सबसे आगे रहा है इस मामले में। अब ये देखिए बहुत सारे बड़े-बड़े ऐसे देश हैं, बड़े-बड़े राज्य हैं जिनको इसने पीछे छोड़ दिया है। अब अगर यहाँ पे जिलों की बात करें तो मुजफ्फरपुर है इसमें, दूसरे पायदान पे है बेगूसराय और तीसरे पायदान पे है पटना। तो पहले नंबर पे आ गया है मुजफ्फरपुर, ये बहुत ही अच्छी बात है। ये मुजफ्फरपुर के बारे में भी पूछ सकता है प्रश्न। और चौथे पायदान पे है मधुबनी और उसके बाद है पूर्णिया। ओके, सो बहुत ही इंपॉर्टेंट था ये भी। बिहार के किस मशहूर हड्डी रोग विशेषज्ञ को हिंदू विश्व हिंदू परिषद का अध्यक्ष बना दिया गया है? ये ध्यान रखिएगा, डॉक्टर आर एन सिंह इनका नाम है और ये हड्डी रोग विशेषज्ञ हैं। अभी ये संभालेंगे विश्व हिंदू परिषद का कमान। ओके, आगे चलिए देख लेते हैं। बिहार में एक नंबर पर, एक ही नंबर पर एंबुलेंस, फायर ब्रिगेड और पुलिस की सहायता जो है वो किस नंबर पे मिलेगी? तो वो है 112। देखिए पूरे देश में अब यही लागू किया जा रहा है, 112 नंबर ही है और अब सभी को 112 नंबर ही डायल करना होगा, चाहे आपको एंबुलेंस चाहिए, चाहे फायर ब्रिगेड, चाहे पुलिस सहायता, सभी एक ही सुविधा है, यानी कि अम्ब्रेला सिस्टम लाया जा रहा है। अगला है बिहार के पंचायती राज योजनाओं में, ठीक है, अगला पंचायती राज योजनाओं में बड़े बदलाव करते हुए किन अधिकारियों के अधिकार कम कर दिए गए? तो ये है डीडीसी और बीडीओ, इनके कम आ, कार्य जो हैं उनको कम कर दिया गया है बिहार में। तो ध्यान रखना है आप लोगों को इन सब चीज़ों के बारे में। अगला है हाल ही में बिहार में मेडिकल इंजीनियरिंग और खेल यूनिवर्सिटी को मंजूरी दी गई है। इसके चांसलर कौन होंगे? इसके चांसलर होंगे बिहार के मुख्यमंत्री। ध्यान रखिएगा जो भी मुख्यमंत्री होगा वो बिहार के मेडिकल इंजीनियरिंग और खेल यूनिवर्सिटी को मंजूरी जो दी जाएगी उसके लिए चांसलर होंगे। अगला देख लेते हैं, बिहार के कितने अनुमंडलों में नई अदालतें खोलने के लिए कानून विभाग से मंजूरी दी गई है? तो 21 अनुमंडलों में, ध्यान रखिएगा 21 अनुमंडलों में नए अदालतें खोलने के लिए कानून विभाग ने मंजूरी दे दी है। आगे देख लेते हैं, बिहार के विश्वविद्यालयों में अब कितने प्रतिशत कोर्स ऑनलाइन पढ़ाई के लिए तैयार की जा रही है? तो 40 प्रतिशत कोर्स जो है वो ऑनलाइन पढ़ाई के लिए तैयार किया जा रहा है, बाकी जो होगा वो स्कूल से ही और ऑफलाइन मोड से ही प्रदान किया जाएगा। हाल ही में देखिए किस राज्य विधानसभा में खेल विश्वविद्यालय विधेयक पारित किया गया है, तो ये है आपका बिहार राज्य। ये बहुत ही अच्छी बात है बिहार के लिए, खासकर देखिए बिहार में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी बुरे हालात में है।
तो ये बिहार में खासकर जो खेल का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको सुधारने के लिए ये एक बहुत ही अच्छा प्रयास कहा जा सकता है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा। अगला है बिहार का ग्यारहवां सरकारी मेडिकल कॉलेज कहाँ बना रहा है? ये है पूर्णिया मेडिकल कॉलेज। ये बिहार का ग्यारहवां सरकारी मेडिकल कॉलेज होगा। यहाँ पे देखिए एक सौ एक सौ के आसपास जो एमबीबीएस की सीटें होंगी वो होंगी और यह बिहार का ग्यारहवां, ध्यान रखिएगा ग्यारहवां मेडिकल कॉलेज होगा। इसके अलावा यहाँ पे जो मरीज हैं उनके लिए भी सुविधा प्रदान की जाएगी। आगे देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुरूप बीज उत्पादन प्रबंधन और बीज की पारदर्शी प्रणाली लागू करने वाला देश का पहला संस्कार सरकारी संस्थान कौन है? तो ये है बिहार राज्य बीज निगम। हर स्टेट का देखिए एक बीज निगम होता है, उसी प्रकार से बिहार का भी ये राज्य निगम है और इसने बहुत ही अच्छा प्रदान प्रयास किया है और ये बन गया है देश का पहला सरकारी संस्थान जो कि अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुरूप बीज उत्पादन करेगा और प्रबंधन करेगा। अगला है बिहार किस रेल परियोजना के तहत समस्तीपुर मंडल, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये समस्तीपुर मंडल के जयनगर और नेपाल के कुर्था, ध्यान रखिएगा नेपाल से जोड़ना जा रहा है रेलवे परिचालन को और यहाँ पे ट्रायल प्रारंभ किया गया है। तो ये एक परियोजना जो है वो है भारत नेपाल मैत्री रेल परियोजना, इसके माध्यम से किया जा रहा है। 619 करोड़ की लागत आई है और करीब चौंतीस दशमलव पाँच जीरो किलोमीटर लंबा एक नया रेल खंड बनाया जा रहा है और टोटल जो स्पीड होगी इस पे वो 110 किलोमीटर के स्पीड पे ट्रेनें चल सकती हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा किस जिले से जोड़ा जा रहा है, समस्तीपुर जिले से जोड़ा जा रहा है बिहार को नेपाल से। अगला है जल को संरक्षित कर खेती और पशुपालन के लिए चारे का उत्पाद करने के लिए भारत सरकार द्वारा किसे दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय कृषि पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो ये हैं हमारी वंदना कुमारी जी, इनको ये पुरस्कार दिया गया 2020 के लिए। और ये ध्यान रखिएगा कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तिरानवे, ध्यान रखिएगा तिरानवे स्थापना दिवस के अवसर पर इसको दिया गया है। एक लाख रुपए इसमें पुरस्कार राशि थी और प्रशस्ति पत्र भी इनको प्रदान किया गया। बिहार सरकार द्वारा हाल ही में किसे डॉक्टर किसे डॉक्टर फादर कामिल फुल्के पुरस्कार दिया गया? तो ये हैं अनंत विजय, इनको ये पुरस्कार दिया गया। अब तक बारह पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं इनकी और इसीलिए इनको दिया गया है। ध्यान रखिएगा इसमें मार्क्सवाद से प्रभावित हैं ये। अमेठी संग्राम का आधा सच इनका जो एक पुस्तक रहा है बहुत ही प्रभा ये फेमस हुआ था। और अनंत विजय जो हैं वह बिहार के जमालपुर के रहने वाले हैं और अपनी शिक्षा जो है उन्होंने भागलपुर विश्वविद्यालय से प्राप्त की है। बिहार के किस खिलाड़ी को विश्व बैडमिंटन रैंकिंग के टॉप ट्वेंटी में टू हंड्रेड में शामिल किया गया है? तो ये है अंजना। अंजना कुमारी जो हैं वो इनको एक सौ निन्यानवेवा रैंक प्रदान किया गया है। तो बिहार के लिए काफ़ी खुशखबरी की बात है। और बैडमिंटन ध्यान रखिएगा, अगर कभी पूछा जाए कि ये अंजना जो हैं वो किस खेल से संबंधित हैं, तो ध्यान रखिएगा ये बैडमिंटन से संबंधित हैं। अगला बिहार में पटना के, पटना से बेतिया तक, ध्यान रखिएगा पटना से बेतिया तक के लिए एक नए नेशनल हाईवे का निर्माण किया जा रहा है। इस हाईवे का नाम क्या होगा? तो ये है N H one thirty nine W. Okay, N H one thirty nine W होगा इसका नाम। तो बिहार की राजधानी पटना से बेतिया तक जल्द ही इसको बनाया जा रहा है और इसके रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन आने वाले समय में मिलेगा, फिलहाल इसको ध्यान रखिएगा। हाल ही में किस मंदिर का नाम राम रसोई को ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट दिया गया? तो ये है महावीर मंदिर पटना, ठीक है, महावीर मंदिर पटना है, इसको राम रसोई, इस, इसकी जो राम रसोई है उसको ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट प्रदान कर दिया गया है। ट्रेडमार्क क्या होता है? कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आ, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या बिजनेस के लिए। हाल ही में बिहार में किस सॉफ्टवेयर की मदद से चकबंदी करने के लिए आईआईटी रुड़की, ध्यान रखिएगा ये रुड़की है, और से करार को वित्त विभाग की सहमति प्रदान की गई। तो ये है चक बिहार, ठीक है, चक बिहार इसका नाम है। और ध्यान रखिएगा कि सौ फीसदी अमीन और दूसरे कर्मियों द्वारा किया जाता था इसके पहले, लेकिन अब इस काम को ऑनलाइन भी किया जाएगा सॉफ्टवेयर के माध्यम से। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी यहाँ पे यूज किया जाना है। अगला है यहाँ पे बिहार के किस जिले में मेगा स्किल सेंटर का निर्माण किया जा रहा है? तो मेगा स्किल सेंटर ध्यान रखिएगा मुजफ्फरपुर, दरभंगा और नालंदा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आता है। देखिए बिहार में पांच ऑप्शन बनते हैं क्वेश्चन के, तो इस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं कि इनमें से कोई नहीं या इनमें एक से अधिक। तो ये वाला ध्यान रखिएगा, ये इसी प्रकार के क्वेश्चन जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो बिहार के किस ज़िले में स्किल सेंटर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये तीन जिले, तीन जिले बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अगला देख लेते हैं, हाल ही में किसने किनके द्वारा देश की पहली बार आई नैनो यूरिया लॉन्च किया गया है? तो ये है कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह के द्वारा, इन्हीं के द्वारा लॉन्च किया गया है आई नैनो यूरिया। अब बिहार के दस फस, आ, द, बिहार में दस फसलों पर 750 की जगह इसका परीक्षण किया जाएगा सात सौ पचास जगहों पर इसका परीक्षण किया जाएगा। इससे आठ फीसदी जो उत्पादन है वो बढ़ने के मतलब उम्मीद लगाई जा रही है। अगला है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी के मंत्रिमंडल में विस्तार किया गया, इसमें बिहार से किन्हें शामिल किया गया? इसमें ध्यान रखिएगा ये शामिल गलत है, अशामिल इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है। तो रामचंद्र प्रसाद तथा पशुपति कुमार पारस को इसमें शामिल किया गया है। और ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे पशुपति पारस को मोदी कैबिनेट में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री बनाया गया है। एंड पशुपति पारस जो हैं वो बिहार के बड़े, बहुत बड़े नेता हैं और हाजीपुर लोकसभा सीट से ये सांसद हैं। रामचंद्र प्रसाद के बारे में देखिए तो इस्पात मंत्री इनको बनाया गया है और आरसीपी के नाम से भी इनको जाना जाता है और ये राज्यसभा के सांसद हैं, ठीक है। कंद की बजाय अब आलू बीज से उपजेगा, ठीक है। आलू अब बीज के माध्यम से भी उपजाएगा। पहले क्या किया जाता था कि कंद के माध्यम से, यानी कि एक आलू को काट के उसको ज़मीन के अंदर डाल देते थे, जिसकी वजह से आलू का बाद में पर्याप्त उत्पादन होता था। मान लीजिए एक आलू काट के डाल दिया गया और जब पूरा आलू उत्पादन होता है तो पाँच छः आलू हो जाते हैं वहाँ पे। अब केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र जो पटना में है द्वारा इसके लिए नई तकनीक में से, से किस बीज का निर्माण किया गया है, तो ध्यान रखिएगा पी टी पी एस इसका नाम है, ट्रू पोटैटो सीड। ये ध्यान रखिएगा कि टी पी एस के बारे में अगर पूछे कि ये टी पी एस है क्या, तो ध्यान रखिएगा कि यह एक आलू का बीज है। ओके, तो आलू का बीज है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा एक कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भी है कि आलू का पैदावार जो है 20 से 30 परसेंट बढ़ जा सकती है। नई तकनीक में सफल परिणामों को देखते हुए केंद्रीय आलू संस्थान शिमला ने भी नाइन्टी टू, ध्यान रखिए ninety two P T twenty seven नाम से इसे मान्यता दे दी है। तो इसी के बारे में पूछेगा आने वाले प्रश्न एग्जामों में। ओके, सो अभी के लिए इतना ही, thank you. और ये अगस्त महीने के करंट अफेयर के बारे में और भी देखेंगे।